Hello everyone, welcome to Umang tutorials. दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने कंप्यूटर के वर्गीकरण का भाग एक देखा था, ये उसका भाग दो है। अगर आपने भाग एक नहीं देखा है तो यहाँ आपको आई बटन में आपको भाग एक यहाँ दिख रहा होगा, आप वहाँ से जाकर पहले भाग एक देख लीजिएगा, उसके बाद आपको भाग दो समझने में आसानी होगी। तो बात करते हैं भाग दो की। तो कंप्यूटर के इस भाग में हम लोग समझेंगे जो कंप्यूटर का आकार है और कार्य के आधार पर कंप्यूटर का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। Classification of the computer on the basis of size and work. इसके बेसिस पे कंप्यूटर को बेसिकली चार भागों में बांटा गया है, जैसा हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। पहला होता है आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर, दूसरा होता है मिनी कंप्यूटर, तीसरा माइक्रो कंप्यूटर और चौथा सुपर कंप्यूटर। आकार और कार्य के आधार पर बेसिकली कंप्यूटर को चार भागों में बांट सकते हैं, main frame computer, mini computer, micro computer और सुपर कंप्यूटर। तो इसमें से सबसे पहले बात करते हैं हम लोग इसका main frame computer. Main frame computer क्या होते हैं उसको समझते हैं। तो देखिए, मेन फ्रेम जो कंप्यूटर होता है वह आकार में क्या होते हैं, बहुत बड़ा होता है। आकार में बड़ा होने के साथ साथ यह क्या है, बहुत शक्तिशाली होता है। शक्तिशाली होता है किंतु सुपर कंप्यूटर से कम शक्तिशाली होता है। तो इसको सबसे पहले समझते हैं, तो यह आकार में बड़ा होता है और शक्तिशाली ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये चीज़ क्लियर है। और जिसका प्रोसेसर जो है सुपर कंप्यूटर से क्या होता है, अपेक्षाकृत कम होता है। सुपर कंप्यूटर में ज़्यादा प्रोसेसर लगे रहते हैं, इसमें उसकी तुलना में कम प्रोसेसर रहते हैं। अगर बात करें मेन फ्रेम कंप्यूटर में तो यह टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग करता है। टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग अर्थात बहुत सारे प्रोग्राम्स एक साथ क्या कर सकते हैं हम लोग, रन कर सकते हैं। इसमें जो यूज़ होता है वो नॉर्मली क्या यूज़ होता है, 32 बिट और 64 बिट का माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होता है। तो याद रखिएगा इसमें सिंगल माइक्रो प्रोसेसर यूज़ नहीं होता है, इसमें दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक क्या यूज़ होते हैं, माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होते हैं। नॉर्मल हम लोग जो सिस्टम यूज़ करते हैं ये माइक्रो प्रोसेसर है, ठीक है, दो या दो से अधिक माइक्रो प्रोसेसर इसमें यूज़ होते हैं। जो नॉर्मली हम लोग डेस्कटॉप या लैपटॉप यूज़ करते हैं उसमें क्या होता है, एक माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होता है, चाहे वो 32 बिट का हो या 64 बिट का हो, ये सब यूज़ होते हैं। बट इसमें क्या होगा, 32 बिट और 64 बिट दोनों यूज़ कर सकते हैं, साथ ही दो या दो से अधिक अर्थात 64 बिट के तीन हम लोग क्या कर सकते हैं, माइक्रो प्रोसेसर यूज़ कर सकते हैं। इस टाइप का यूज़ होता है किसमें, मेन फ्रेम कंप्यूटर में। एक साथ कई लोग क्या कर सकते हैं, इसमें कार्य कर सकते हैं। देखिए, सिंगल यूज़र अलग होता है, मल्टी यूज़र अलग होता है। सिंगल यूज़र में क्या होगा, एक ही आदमी एक ही कार्य को कर सकता है। जैसे आप नॉर्मल डेस्कटॉप लेंगे तो उसमें आप एट अ टाइम एक सिस्टम में एक ही आदमी बैठ सकता है, ठीक है। लेकिन अगर मेन फ्रेम कंप्यूटर की मैं बात करूं, मेन फ्रेम कंप्यूटर में क्या होगा, एक ही सिस्टम में अलग-अलग मॉनिटर के थ्रू, अलग-अलग इनपुट आउटपुट कीबोर्ड और माउस के थ्रू एक ही सिस्टम में बहुत सारे आदमी काम कर सकते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, मल्टी यूज़र कंप्यूटर। अर्थात एक, एक ही समय में बहुत सारे यूज़र क्या कर सकते हैं, उसमें अपना काम कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है।
इसका उपयोग बड़ी कंपनियां, बैंक, रक्षा, अनुसंधान, अंतरिक्ष विज्ञान एवं सर, सरकारी संगठन आदि में होता है, ठीक है। अब इसको हम लोग सिंपल शब्दों में अगर समझें तो देखिए मेन फ्रेम computer क्या होते हैं, आकार में बड़े होते हैं। इसकी जो संग्रहण क्षमता होती है वो नॉर्मल हम लोग जो computer यूज़ करते हैं उससे इसकी संग्रहण क्षमता क्या होगी, अधिक होगी। साथ ही इसकी जो data प्रोसेस की गति है, चूँकि यहाँ क्या है मल्टी प्रोसेसर है, बहुत दो दो या दो से अधिक प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं माइक्रो प्रोसेसर, तो इसकी जो data प्रोसेस की गति होगी वो भी क्या होगी, अधिक होगी। और साथ ही इसमें एक से अधिक माइक्रो प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं, दो या दो से अधिक, पहले ही हम लोग जाने, तो उसमें क्या होगा, माइक्रो प्रोसेसर की जो संख्या है वो भी क्या होगी, अधिक होगी। अब एक चीज़ और इसमें जानिएगा, जो मेन फ्रेम computer होता है इसकी स्पीड की गणना किससे की जाती है, मिप्स। अब ये एग्जाम में पूछा गया है, मिप्स क्या होता है, मिलियंस इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। एक सेकंड में कितने इंस्ट्रक्शन वो दे सकता है वो का, क्या कहलाता है, मिप्स कहलाता है, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड। अगर मैं बात करूं सुपर computer की, तो सुपर computer का गणना के लिए दो चीज़ हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे एक होता है फ्लॉप्स जो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, उसके अलावा एक होता है बिप्स, ठीक है। बिप्स होता है बिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड, ठीक है। इसमें क्या होगा, मिप्स होगा मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए इसको हम लोग डायग्राम के थ्रू समझते हैं। तो ये आपका क्या है, आईबीएम का एक सीपीयू है, ठीक है, सीपीयू। इसको हम लोग दूसरे शब्दों में अगर समझें, आईबीएम का जो सीपीयू है यही क्या है, आपका मेन टर्मिनल है, मुख्य computer है, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो आपका मेन computer क्या कौन सा है, ये वाला है। और ये क्या करते हैं, ये एक स्थान पर ही रखा रहता है, आकार में बहुत बड़े होते हैं ना, ये एक टेबल के आकार का होगा, एक अल, अलमीरा के आकार का होगा, उस टाइप का हो, होता है। तो यह एक स्थान पे रखा रहता है और इसमें बहुत सारे जो डम टर्मिनल होते हैं, ठीक है, वहाँ क्या होंगे, अलग अलग सिस्टम रहेंगे। यहाँ पे कोई यूज़र वन रहेगा, यहाँ यूज़र टू रहेगा, इस टाइप से अलग अलग यूज़र, यहाँ सपोज यूज़र ट्वेल्व है तो बहुत सारे यूज़र इसमें जुड़े हुए एक साथ कार्य कर सकते हैं। इसकी, इसके कारण इसको क्या कहा जाता है, मल्टी यूज़र कहा जाता है, ठीक है। और इसमें बहुत सारे प्रोसेसर लगे रहते हैं, दो या दो से अधिक, तो मल्टी प्रोसेसर भी कह सकते हैं, ठीक है। और एट अ टाइम ये सब क्या कर सकते हैं, एक साथ कार्य कर सकते हैं एक ही सिस्टम पे, मेन फ्रेम computer. तो याद रखिएगा, एग्जाम में एक बार पूछा गया था कि दुनिया का सबसे पहला मेन फ्रेम computer कौन सा है, कौन सा है, तो यूनिवैक वन है दुनिया का सबसे पहला मेन फ्रेम computer. इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था, तो याद रखिएगा इसका निर्माण किया गया था आईबीएम, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के द्वारा इसका आविष्कार किया गया था, यूनिवैक वन का। यहाँ तक क्लियर है। अब बात करते हैं दूसरा जो computer का प्रकार है, mini computer. Mini computer, mini computer क्या होते हैं, देखिए आप हम लोग देखे थे सबसे बड़ा होता है क्या, आकार में सुपर computer होता है। सुपर computer के बाद मेन फ्रेम आता है, मेन फ्रेम के बाद क्या होते हैं, मिनी होता है, और मिनी से छोटा होता है माइक्रो।
मिनी computer क्या दिख रहा है? आकार में मेन फ्रेम computer से छोटे और माइक्रो computer से बड़े होते हैं। ये चीज़ समझ आ रहा है। मिनी computer सबसे पहले इसमें हम लोग को जो फैक्ट जानना है, मिनी computer क्या होते हैं? यह आकार में मेन फ्रेम computer से छोटे और माइक्रो computer से बड़े होते हैं। मिनी computer में क्या होगा? एक से अधिक माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होगा। अगर इसमें 64 बीट है तो 64 बीट के दो माइक्रो प्रोसेसर यूज़ हो सकते हैं। मेन फ्रेम में क्या था? दो या दो से अधिक था। मिनी computer में एक या एक से अधिक। तो ये चीज़ याद रखिएगा, एक या एक से अधिक किसमें होगा? मिनी computer में। अगर दो या दो से अधिक की बात करें, मेन फ्रेम computer में यूज़ होगा। इसकी जो संग्रहण क्षमता है, संग्रहण क्षमता और data प्रोसेस की जो गति होती है वह माइक्रो computer की तुलना में अधिक होती है। संग्रहण क्षमता और data प्रोसेस की गति किसकी तुलना में अधिक होती है? माइक्रो computer की तुलना में अधिक होती है। इसका उपयोग कहाँ होता है? तो इसका उपयोग होता है यात्री आरक्षण जो रिजर्वेशन करते हैं हम लोग उसका, बड़े ऑफिस, कंपनी, अनुसंधान आदि में इसका क्या होता है? मिनी computer का प्रयोग होता है। अगर बात करें मिनी computer का आविष्कार का, तो सबसे पहले आविष्कार हम लोग इसको और पहले भी देख चुके हैं। इसका जो आविष्कार हुआ था 1965 में डीईसी, जिसको हम लोग देखे थे, digital इक्विपमेंट कॉरपोरेशन, डीईसी द्वारा, डीसी नामक कंपनी द्वारा किया गया था। कब किया गया था? 1965। सीधा सीधा क्वेश्चन दे दिया जाता है। और जो पहला मिनी computer था उसका नाम क्या था? PDP eight. ये जो मिनी computer आप देख पा रहे होंगे ये पीडीपी के ही सीरीज़ हैं। इसमें जो वर्जन था सबसे पहला वो कौन सा था? PDP eight. ये क्या था? दुनिया का सबसे पहला मिनी computer. अगर बात करें दुनिया का सबसे पहला मेन फ्रेम computer, तो अभी पहले देखे थे कौन सा है? यूनिवैक वन। यूनिवैक वन क्या है? दुनिया का सबसे पहला मेन फ्रेम computer है। और पीडीपी एट, कहीं कहीं पीडीपी वन भी लिखा रहता है, तो उसी का एडवांस वर्जन पीडीपी एट था, जिसको हम लोग दुनिया का सबसे पहला मिनी computer मानते हैं। इसका आविष्कार भी किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आविष्कार डीईसी के द्वारा किया गया था, ठीक है, digital इक्विपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा इसका आविष्कार किया गया था। अब मिनी computer के बाद हम लोग बात करते हैं किसका? Micro computer. माइक्रो computer क्या होते हैं? तो माइक्रो computer देखिए, सबसे पहले जो सुपर computer थे वो आकार में बहुत बड़े थे। उसके बाद आया क्या? मेन फ्रेम computer, वो सुपर computer से आकार में छोटे हो गए। मिनी computer ये एक अलमीरा के प्रकार के थे मिनी computer, लेकिन हमको और छोटा चाहिए था, ऐसा computer जो और आकार में क्या हो, छोटा हो जाए, ठीक है, और कार्य के लिए हम लोग को सुगमता हो। तो उसके कारण किसका आविष्कार किया गया? माइक्रो computer का आविष्कार। तो माइक्रो computer का जो सबसे पहला विकास हुआ वो 1970 के दशक में हुआ। 1970 में इसका आविष्कार किया गया था। और इसमें क्या हुआ, सीपीयू में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाने लगा। सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट जो हम लोग ये डिब्बा टाइप देखते हैं, ये क्या है? सीपीयू है। इसी में किसका यूज हो, होने लगा? माइक्रो प्रोसेसर का। और इसका विकास सर्वप्रथम कौन सी कंपनी के द्वारा किया गया था? तो यहाँ भी क्या कौन सी कंपनी है? आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के द्वारा दुनिया का सबसे पहला माइक्रो computer बनाया गया था, ठीक है। उस माइक्रो computer का नाम कौन सा था? तो उसका नाम था अल्ट ए I R.
eight thousand eight hundred. क्या था दुनिया का सबसे पहला micro computer? Alt A I R eight thousand eight hundred, double eight double zero, ठीक है। इसका विकास किसके द्वारा किया गया? आई बी एम के द्वारा किया गया। तो कभी-कभी ये पूछ दिया जाता है। और देखिए इसमें क्या होता था, सिंगल प्रोसेसर यूज़ होते थे, या तो एट बीट या सिक्सटीन बीट, थर्टी टू बीट या सिक्सटी फोर बीट, चारों में से कोई भी एक ही प्रोसेसर यूज़ होता था। ऐसा नहीं कि ये मल्टी प्रोसेसर था। माइक्रो computer में एक प्रोसेसर यूज़ होता था, ठीक है। और U V L S I जो हम हम लोग जानते हैं very large scale of integration, और U L S I ultra large scale of integration, इन दोनों के कारण क्या हुआ, माइक्रो प्रोसेसर के आकार में क्या हो गई, कमी आ गई, ठीक है, जिसके कारण हम लोग का जो माइक्रो computer हुआ उसका बनाना पॉसिबल हो पाया, उसका आकार हम लोग छोटा कर पाए। अब इसका उपयोग हम लोग देखें तो माइक्रो computer के बहुत सारे उपयोग हैं। जैसे हम लोग घर में जो सिस्टम यूज़ करते हैं वो माइक्रो computer का प्रकार है, ऑफिस के सिस्टम, विद्यालय में जो भी हम लोग सीखते हैं पढ़ते हैं वो सिस्टम क्या है, माइक्रो computer हैं। जो दुकानें होती हैं, व्यापार में भी हम लोग यूज़ करते हैं सिस्टम, वो क्या रहते हैं, माइक्रो computer प्रकार रहते हैं। मूवी देखने के लिए, मनोरंजन के लिए, गेम खेलने के लिए माइक्रो computer, डिफेंस में, चिकित्सा में, बहुत सारे क्षेत्रों में किसका यूज़ किया जाता है, माइक्रो computer का ही यूज़ किया जाता है। यहाँ तक क्लियर है। अब माइक्रो computer के बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट और हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, इसमें जो प्रोसेसिंग की स्पीड की गणना होती है वो किसमें की जाती है, मिप्स में की जाती है। हम लोग मिप्स देखे थे, मिप्स क्या होता है, मिप्स का full form million instruction per second, ठीक है, मिप्स में इसकी गणना की जाती है। इसके कुछ एग्जाम्पल हम लोग देखें तो कौन सा है, पर्सनल computer, जो हम लोग जिसको डेस्कटॉप computer बोलते हैं या पीसी बोलते हैं, वो क्या है, माइक्रो computer का ही उदाहरण है। उसके अलावा आपका लैपटॉप या नोटबुक, ठीक है, इसके अलावा work station, palm top, tablet, smartphone, notebook, ये सब क्या है, माइक्रो computer के उदाहरण है। अगर मैं बात करूं दुनिया का सबसे पहला माइक्रो computer कौन सा था, तो जिसको आईबीएम कंपनी ने बनाया था, उसका नाम क्या था, अल्ट ए I R eight thousand eight hundred. ये पूछा जा चुका है एग्जाम में, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दुनिया के सबसे पहला सुपर computer, दुनिया का सबसे पहला मेन फ्रेम computer, दुनिया का सबसे पहला मिनी computer और दुनिया का सबसे पहला माइक्रो computer, ये कौन-कौन से हैं, इनके नाम आपको याद रहने चाहिए, ठीक है। अब एक एक को हम लोग देखते हैं। जो अब सबसे पहला आता है पर्सनल computer, जिसको हम लोग डेस्कटॉप computer भी बोलते हैं, कुछ इस प्रकार से वो दिखता है, सब देखे हैं ये चीज़। तो इसके बारे में हम लोग जानते हैं डेस्कटॉप computer क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ठीक है। तो डेस्कटॉप computer को ही हम लोग क्या कहते हैं, पर्सनल computer कहते हैं। पर्सनल computer को शॉर्ट में हम लोग सीधा क्या बोलते हैं, पीसी, ठीक है, पीसी बोला जाता है, ठीक है। और आजकल जितने भी पीसी प्रयुक्त होते हैं वो सब क्या है, माइक्रो computer ही हैं, ठीक है। इसमें क्या होते हैं, देखिए आप इसमें यहाँ पे मैप में आप देख पा रहे होंगे, इस इमेज में यहाँ पे क्या होता है, कीबोर्ड होता है, मॉनिटर होता है, सीपीयू होता है, माउस होता है, यही सब इसमें क्या होते हैं, सिस्टम यूनिट होते हैं, ठीक है। सिस्टम यूनिट में बेसिकली जो यूज़ किया जाता है वो क्या है आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं शॉर्ट में सीपीयू बोलते हैं। सीपीयू में इसी के अंदर क्या रहते हैं, आपके हार्ड डिस्क रहते हैं, हार्ड डिस्क के अलावा जो मेमोरी रहती है, hardware रहते हैं, ये सब किसके अंदर रहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर रहते हैं। और यह स्पेशली छोटे कार्यों को, सामान्य कार्यों के लिए बनाया गया computer है, ठीक है। इसमें कोई स्पेसिफिक कार्य नहीं किया जा सकता, अर्थात डेस्कटॉप computer को हम लोग नॉर्मल अगर पर्पस के हिसाब से देखें तो ये जनरल पर्पस computer है, ठीक है। डेस्कटॉप computer क्या है, जनरल पर्पस computer है, किसी स्पेसिफिक काम के लिए नहीं बनाया गया है। इसको आप चाहें तो गेम खेल सकते हैं, इसमें चाहे तो आप नेट सर्फिंग कर सकते हैं, उसके अलावा स्टडी कर सकते हैं, बहुत सारे काम है, लेकिन वो सब क्या है, सामान्य कार्य हैं, उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। और डेस्कटॉप computer की जो खासियत है, जिसके कारण इसका नाम पर्सनल computer पड़ा, वो ये था कि इसको एक बार में एक ही व्यक्ति अर्थात सिंगल यूजर कार्य कर सकता है। सिंगल यूजर कार्य करने के कारण ही इसको क्या कहा गया, पर्सनल computer. आदमी अपने लिए पर्सनल computer एक यूज़ कर सकता है और उसमें वह स्वयं का data रख सकता है, स्वयं कार्य कर सकता है। इसी कारण डेस्कटॉप computer को पर्सनल computer भी कहा जाता है। अब रही बात डेस्कटॉप computer का नाम डेस्कटॉप क्यों रखा गया, तो इसको डेस्क के ऊपर में अर्थात डेस्क जो टेबल रहता है उसके ऊपर में रखा जाता है, डेस्क के ऊपर में रखा जाता है, डेस्क के टॉप में रखा जाता है, इसके कारण इसको क्या कहा जाता है, डेस्कटॉप computer कहा जाता है। इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है एक साथ कई कार्य कर सकते हैं, अर्थात हम लोग बोल सकते हैं कि जो सिस्टम होते हैं या जो पीसी होता है या जो डेस्कटॉप होता है वह मल्टीटास्किंग होता है। याद रखिएगा मल्टी यूज़र नहीं है, यह सिंगल यूज़र है लेकिन मल्टीटास्किंग है। अगर मैं बात करूं इसकी प्रोसेसर की तो ये सिंगल प्रोसेसर है, सिंपल समझे तो single processor, single user, multitasking, ये क्या है, डेस्कटॉप computer है। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम के एक साथ कई कार्य करने की क्षमता होती है, अर्थात मल्टीटास्किंग होता है। और इसमें अब नेट चलाना है जैसे आपको सपोज, तो इसमें पीसी को क्या कर सकते हैं हम लोग टेलीफोन और मॉडेम्स की सहायता से आपस में जोड़कर इंटरनेट चला सकते हैं, ठीक है। मॉडेम क्या होता है, मॉड्यूलेशन डिमॉड्यूलेशन, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है मॉडेम, ठीक है। अब कुछ जो पीसी है या डेस्कटॉप computer है उसकी कुछ बेसिक कंपनियां हैं जो इनका निर्माण करती हैं, उसको जान लेते हैं। तो सबसे पहला होता है क्या आपका, सबसे पहली कंपनी है आईबीएम, दूसरा है Lenovo, Apple, Compaq, Zenith, HCL और एचपी, जिसको हम लोग हैवलेट पैकर्ड के नाम से भी जानते हैं, एचपी का जो पीसी होता है, ठीक है। ये सब क्या है, डेस्कटॉप निर्माण करने वाली या पीसी निर्माण करने वाली कुछ प्रमुख कंपनियां हैं जिनका नाम है। भारत का सबसे पहला जो डेस्कटॉप computer है या पीसी है वो कौन सा था, तो सबसे पहला जो भारत में निर्मित प्रथम पर्सनल computer था उसका नाम था सिद्धार्थ। तो याद रखिएगा, भारत में निर्मित प्रथम पर्सनल computer क्या था, उसका नाम क्या था, सिद्धार्थ था, ठीक है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं इसके उपयोग की, डेस्कटॉप computer का क्या उपयोग किया जाता है। तो बेसिकली इसका उपयोग क्या है, घर, ऑफिस, व्यापार, शिक्षा, मनोरंजन, data संग्रहण, प्रकाशन, जो पब्लिकेशन होते हैं उसमें अनेक क्षेत्रों में किया जा रहा है, ठीक है। इसका विकास सबसे पहले किसके द्वारा किया गया, तो डेस्कटॉप का विकास जो है, पीसी का विकास कब से, सबसे पहले 1981 में हुआ, ठीक है, 1981 में हुआ, जिसमें माइक्रो प्रोसेसर 8088 का प्रयोग किया गया था। कौन सा माइक्रो प्रोसेसर यूज किया गया था, माइक्रो प्रोसेसर 8088, इसका प्रयोग किया गया था किसमें, 1981 के पीसी में, ठीक है। इसमें हार्ड डिस्क ड्राइव लगाकर उसकी क्षमता बढ़ाई गई थी तथा इसे पीसी अर्थात पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी के नाम दिया गया, जो सबसे पहले बनाया गया था 1981 में। उसमें क्या किए, हार्ड हार्ड डिस्क ड्राइव लगाकर उसका नाम क्या रख दिया गया, पी सी एक्स टी, ठीक है। इसमें फुल फॉर्म क्या होता है पी सी एक्स टी का, पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, 1981 के बाद 1984 में माइक्रो प्रोसेसर 80286 से बनाया गया क्या, एक नया पीसी। पहले माइक्रो प्रोसेसर कौन सा यूज हुआ था, 8088, अब कौन सा माइक्रो प्रोसेसर यूज हो रहा है, 80286। ये 5 डिजिट का है या 4 डिजिट का था 1981 वाला, 1984 में दूसरा बना, उसको कहा गया PC eighty, personal computer advanced technology, ठीक है। पर्सनल कंप्यूटर एडवांस्ड जो टेक्नोलॉजी है, यही पीसी एटी, अभी के हम लोग जितने भी सिस्टम देखते हैं ये इसी प्रकार के हैं, पीसी एटी प्रकार के, ठीक है। वर्तमान पीढ़ी में जितने भी पर्सनल कंप्यूटर हैं उन्हीं को क्या कहा जाता है, पीसी एटी कहा जाता है। पीसी एटी का फुल फॉर्म अगर कभी पूछता है तो उसका फुल फॉर्म क्या होता है, पर्सनल कंप्यूटर एडवांस्ड टेक्नोलॉजी। यहाँ तक क्लियर है। डेस्कटॉप कंप्यूटर के अगर बात हम लोग बात करें, वर्क स्टेशन कंप्यूटर, ये भी माइक्रो कंप्यूटर का ही उदाहरण है, याद रखिएगा। ये दूसरा प्रकार कंप्यूटर नहीं है, इसमें भी एक सिस्टम होगा। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे इमेज में ये क्या है, आपका कीबोर्ड है, ये माउस है, माउस है, कीबोर्ड है। यहाँ आप अगर देख रहे होंगे तो ये मॉनिटर 1 हो गया, ये मॉनिटर 2 हो गया, मॉनिटर 3 हो गया। इसमें बहुत सारे आपको क्या दिख रहे हैं, मॉनिटर दिख रहा है, ठीक है। इसका जो, अ, सीपीयू है यहाँ नीचे पोर्शन में है। वर्क स्टेशन इसको क्यों कहा जाता है, सबसे पहले उसको समझिए। ये बेसिकली ये भी क्या है, एक माइक्रो कंप्यूटर है, यह शक्तिशाली पीसी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। वर्क स्टेशन जो कंप्यूटर होता है ये बेसिकली एक ये भी क्या है, डेस्कटॉप कंप्यूटर ही है, लेकिन वो उससे एडवांस्ड है। एडवांस कैसा है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्या यूज़ हो रहे हैं, मल्टी मॉनिटर यूज़ हो रहे हैं, ताकि हम लोग अलग-अलग कार्य को अलग-अलग मॉनिटर में हम लोग अच्छे से देख सकें। तो सबसे पहले इसमें क्या होगा, यह एक शक्तिशाली पीसी है जो अधिक प्रोसेसिंग क्षमता, विशाल भंडारण और बेहतर डिस्प्ले, डिस्प्ले को हम लोग अच्छे से ध्यान दीजिएगा, 3 डिस्प्ले इसमें है, को ध्यान में रखकर बनाया गया है। और ये भी क्या है, एक सिंगल यूज़र है, अर्थात इसमें एक बार में एक ही व्यक्ति क्या कर सकता है, कार्य कर सकता है। जैसे हम लोग आ, कोई ग्राफिक डिजाइनर है या फिर वीडियो एडिटिंग का कार्य करते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर को आप देखे होंगे तो बहुत सारे क्या रहते हैं उसमें पीसी रहते हैं, इसमें गेम खेल रहे हैं, इसमें एडिट चल रहा है, इसमें लाइव कमेंट पढ़ रहे हैं, इस टाइप का बहुत सारा जो कार्य रहता है एक साथ किया जा सकता है एक ही व्यक्ति के द्वारा। अगर बात करें इसके उपयोग की, तो इसका उपयोग वैज्ञानिक अनुप्रयोग में किया जाता है, इंजीनियरिंग में, भवन निर्माण में, और वास्तविक परिस्थितियों को उत्पन्न कर, अर्थात जिसको सिमुलेशन बोलते हैं, सिमुलेशन का अध्ययन करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा डे टू डे लाइफ में भी बहुत सारे इसके प्रयोग हैं। अब इसके बाद बात करते हैं अगला माइक्रो कंप्यूटर का प्रकार, वो क्या है, लैपटॉप।
अभी तक हम लोगों ने माइक्रो computer में क्या क्या देखा? तो माइक्रो computer में सबसे पहले हम लोगों ने देखा क्या, पीसी, जिसको हम लोग डेस्कटॉप computer बोलते हैं। दूसरा देखा वर्क स्टेशन, ठीक है। अभी तीसरा देख रहे हैं लैप लैपटॉप, ठीक है। लैपटॉप क्या होता है? लैप का अर्थ क्या होता है? लैप का अर्थ होता है गोद और टॉप का अर्थ होता है ऊपर, अर्थात गोदी के ऊपर में जिसको हम लोग रख के जिस computer को कार्य कर सकते हैं वो क्या कहलाता है? लैपटॉप कहलाता है। लैपटॉप computer बेसिकली क्या होता है? नोटबुक के आकार का। नोटबुक आप लोग समझते हैं जो आपका पुस्तक होता है, कॉपी होता है, ठीक है, कॉपी ये है, तो इस टाइप का कुछ रहता है आपका, ये कॉपी इस टाइप का है। तो इसमें क्या होगा, इसको कॉपी की तरह हम लोग क्या कर सकते हैं, फोल्ड करके रख सकते हैं। तो उसके कारण यह क्या है, जो नोटबुक है उसके आकार का रहता है ये computer, जिसको हम लोग ब्रीफ केस या किसी बैग में रखकर कहीं भी ले जा सकते हैं। जो पीसी था उसको हम लोग कहीं ले जा सकते थे क्या? नहीं ले जा सकते। जो पर्सनल computer था या डेस्कटॉप था वो एक ही जगह में स्थिर रहता था। तो उसकी जो ये कमी थी उसको पूरा करने के लिए या फुलफिल करने के लिए हम लोग किसका निर्माण किया गया? लैपटॉप का निर्माण किया गया। लैपटॉप को हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी ब्रीफ केस में या किसी बैग में भरकर हम लोग कहीं भी ले आ, ले जा सकते हैं, ठीक है। और इसमें जितने भी पर्सनल computer जो पीसी है उसका सभी विशेषता मौजूद रहता है। आप देख पाएंगे जो काम आप लैपटॉप में कर सकते हैं वही काम आप पीसी में भी कर सकते हैं, जो पीसी में कर सकते हैं वो सारे काम लैपटॉप में भी किए जा सकते हैं। और इसका जो लैप अर्थात गोद होता है, गोद में रखकर ही इसको हम लोग कार्य कर सकते हैं। इसके कारण इसको क्या कहा जाता है, लैपटॉप computer भी कहा जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जो फैक्ट हैं उसको समझ लेते हैं। तो लैपटॉप का जो विकास है उसका विकास का श्रेय किनको जाता है? तो लैपटॉप के विकास का श्रेय एडम ऑसबॉर्न को जाता है, जिन्होंने कब किया था इसका विकास? 1981 में, ठीक है। 1981 में अगर पीसी की हम लोग बात करें तो उस टाइम पीसी एक्सटी आया था, ठीक है, एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी। उसके बाद 1984 में क्या आया? पीसी एटी, ठीक है, एडवांस्ड टेक्नोलॉजी। तो 1981 में क्या हुआ, 1981 में लैपटॉप का विकास एडम ऑसबॉर्न इनके द्वारा किया गया था, ठीक है। तो लैपटॉप के जनक किनको कहा जाता है, पूछा जाए कभी एग्जाम में तो किनको कहा जाता है? एडम ऑसबॉर्न को लैपटॉप का जनक कहा जाता है, ठीक है। अब इसमें देखिए यहाँ पे ये आपको जो एलसीडी दिख रही होगी या मॉनिटर दिख रहा होगा, ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है, मुड़ने योग्य है, ठीक है। और इसका जो कीबोर्ड है वो भी क्या है, यहाँ नीचे आपको दिख पा रहा होगा कीबोर्ड है, यहाँ क्या है, टच पैड है, ठीक है। Hard disk drive, floppy drive, CD drive, ये सब यहाँ साइड साइड में इसके लिए यूएसबी पोर्ट अलग अलग सब चीज़ के लिए, यहाँ चार्जिंग के लिए। साथ ही इसमें क्या रहता है, बिना अगर बिजली आपकी कभी ख़त्म हो जाती है, इलेक्ट्रिसिटी चला जाता है, तो पीसी क्या है, यूपीएस बहुत समय तक आपको ऊर्जा प्रदान नहीं कर सकता एनर्जी, बट इसमें क्या होता है, इनबिल्ट आपको एक बैटरी दी रहती है, ठीक है, चार्ज्ड बैटरी जो रिचार्जेबल रहती है, और इसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, दो घंटे तीन घंटे और एक्स्ट्रा कार्य कर सकते हैं। तो ये इसकी एक एडवांटेज में भी गिनती होती है, पीसी में वो एडवांटेज नहीं मिल पाता। जो लैपटॉप का बैटरी होता है वह किससे बना होता है, तो लिथियम आयन की बैटरी यूज़ होती है। जो आपके स्मार्टफोन में यूज़ होता है वही बैटरी इसमें भी यूज़ होता है, लिथियम आयन की बैटरी, ठीक है। और इसको हम लोग अगर इंटरनेट कनेक्ट करना चाहें तो इसके लिए इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए इसमें हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। आपका या तो सीधा मॉडेम हम लोग डाल के कर सकते हैं, उसके अलावा वाईफाई है, इसके अलावा data शेयरिंग के लिए ब्लूटूथ का माध्यम भी हम लोग प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगला क्या, नोटबुक कम्प्यूटर। अगला है नोटबुक कम्प्यूटर। देखिए नोटबुक कम्प्यूटर आप देख पा रहे होंगे ये दिखने में लैपटॉप के प्रकार का ही है, लैपटॉप टाइप ही लगता है, लेकिन यह लैपटॉप से आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ टच पैड गायब है, लैपटॉप में यहाँ टच पैड रहता था। इसमें जो बटन्स हैं उसमें स्पेस एक्स्ट्रा गायब है, ठीक है। तो ये आकार में छोटा होता है और बोल सकते हैं कि ये क्या है, लैपटॉप का छोटा वर्जन है। लैपटॉप का भी छोटे वर्जन को हम लोग क्या बोलते हैं, नेटबुक कम्प्यूटर बोलते हैं, ठीक है। नेटबुक एक्चुअल में देखिए, नेटबुक दो शब्दों से मिलकर बना है, नेट और बुक। यहाँ जो नेट है वो इंटरनेट का नेट है, इंटरनेट का नेट लिया गया है, और जो नोटबुक होता है, नोटबुक नोटबुक का बुक लिया गया है, तो वहाँ से मिलकर क्या बना है, नेटबुक बना है। Netbook computer basically laptop computer का क्या है, लघु संस्करण है, उसका छोटा रूप है, जिसे गतिमान अवस्था में वायरलेस नेटवर्क द्वारा इंटरनेट का उपयोग करने के लिए विशेष रूप से डिजाइन किया गया है। गतिमान अवस्था मतलब आप कहीं आ जा रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, और आपको सपोज यहाँ से आप ट्रेन से क्या जा रहे हैं, बिलासपुर से जा रहे हैं दिल्ली, तो उस बीच में आपको कहीं काम करना है, लैपटॉप में आपका काम है, तो उस स्थिति में आपको इंटरनेट से जुड़े जुड़े रहकर कार्य अपना जो पूरा करना है, संपादन करना है, वैसी स्थिति के लिए नेटबुक कम्प्यूटर का आविष्कार किया गया था, ठीक है। नेटबुक का आकार और वजन लैपटॉप कम्प्यूटर से बहुत छोटा होता है, ठीक है, और इसकी जो प्रोसेसिंग है और स्टोरेज की क्षमता भी क्या होती है, कम होती है। अर्थात छोटा है आकार में तो इसका जो प्रोसेसर है वो भी कम का लगा रहता है, जिसके कारण इसकी प्रोसेसिंग स्पीड क्या होती है, कम हो जाती है। साथ ही जी इसमें जो हार्ड डिस्क रहते हैं वो भी क्या रहते हैं, कम साइज के रहते हैं, इसके कारण जो इसकी स्टोरेज क्षमता है वो भी क्या होती है, कम होती है। इसमें जो नेटबुक है उसकी शब्द की उत्पत्ति अभी बताया था मैंने, इंटरनेट, नेट और नोटबुक का बुक, अर्थात इंटरनेट का नेट से और नोटबुक का बुक से मिलाकर इन दोनों शब्दों को जोड़ दिया गया और बन गया क्या आपका नेटबुक, ठीक है। अब नेटबुक में हम लोग क्या कर सकते हैं, तो नेटबुक के द्वारा हम लोग इंटरनेट से, वर्ल्ड वाइड वेब से नेट सर्फिंग कर सकते हैं, ईमेल भेज सकते हैं या प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही जो सोशल मीडिया है उसका प्रयोग किया जा सकता है, वीडियो, ऑडियो आदि जो फाइल्स हैं उनको अपलोड करने या डाउनलोड करने आदि में क्या इसकी सहायता से हम लोग करना आसान हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है नेटबुक computer. अभी तक हम लोगों ने माइक्रो computer में क्या क्या देखा, तो सबसे पहला देखा क्या, पीसी, दूसरा देखा क्या, वर्क स्टेशन, तीसरा लैपटॉप, चौथा क्या देखा, नेटबुक। ये सब क्या है, माइक्रो computer ही हैं। अब पांचवा जो प्रकार है वो है टैबलेट computer. टैबलेट भी किसका प्रकार है, माइक्रो computer का ही प्रकार है, ठीक है। हम लोग इसको छोटा computer बोल सकते हैं टैबलेट को, ठीक है, छोटा computer है। और इसमें क्या होता है, कीबोर्ड और माउस नहीं होता। कीबोर्ड और माउस की जगह यहाँ आपको दिख पा रहा होगा ये क्या है, आपका टच पैड है। यहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ भी चीज़ इनपुट देना है तो टच के माध्यम से हम लोग इनपुट दे सकते हैं, या फिर अगर हम लोग को किसी भी चीज़ का टाइप करना है, कुछ भी चीज़ टाइप करना है तो इसमें ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आता है। अगर इसको हम टाइप का देखें तो यहाँ पे स्क्रीन में यहाँ से कीबोर्ड आ जाएगा, वहाँ हम लोग जैसे हम लोग के मोबाइल में आता है या टैबलेट में आता है उस टाइप का। तो ये टच पैड है और इसमें अगर आपको कुछ चीज़ें टाइपिंग करनी है तो उसके लिए ऑन स्क्रीन कीबोर्ड भी यहाँ प्रोवाइड किया जाता है इसके द्वारा। टैबलेट एक छोटा computer है जिसमें कीबोर्ड या माउस का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। इसमें इनपुट के लिए स्टाइलस, जिसको हम लोग पेन भी बोल सकते हैं, या टच स्क्रीन, स्टाइलस एक प्रकार का पेन ही होता है, ठीक है, इसमें भी नीब होती है, इस, इसके माध्यम से हम लोग यहाँ जो भी चाहें वो लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा टच स्क्रीन तकनीक का प्रयोग किया जाता है और इसमें data डालने के लिए हम लोग वर्चुअल या ऑन स्क्रीन कीबोर्ड का प्रयोग कर सकते हैं, वर्चुअल कीबोर्ड जिसको हम लोग बोल सकते हैं। वायरलेसली इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, वाईफाई के माध्यम से भी हम लोग इसको इंटरनेट से जोड़ सकते हैं। कई बार इसका प्रयोग क्या होता है, स्मार्टफोन की तरह भी किया जाता है, ठीक है। टैबलेट का यूज़ किसके तरह करते हैं हम लोग, गेम खेलने के लिए या बात करने के लिए। अगर ये इसमें सिम सपोर्टेड टैबलेट है तो इसमें हम लोग स्मार्टफोन की तरह इसको बात कर सकते हैं। चूँकि टैबलेट computer का प्रयोग हाथ में रख कर किया जाता है, अतः इसे हैंड हेल्ड computer भी कहा, कहा जाता है, ठीक है। तो कभी आपको पूछा कि टैबलेट computer को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है, तो उसमें से क्या कहा जाएगा, हैंड हेल्ड computer, या फिर हैंड हेल्ड computer का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है। उसमें अगर ऑप्शन में आपका टैबलेट है और दूसरे हैं जैसे आपका पर्सनल computer है, लैपटॉप है, नेटबुक है, तो कौन सा हैंड हेल्ड computer कहलाएगा, टैबलेट computer. देखिए हैंड हेल्ड computer के और बहुत सारे हैं जिनको हम लोग पीडीए भी बोल सकते हैं। पीडीए में आपका क्या आता है, पाम टॉप आ जाता है, स्मार्टफोन आ जाते हैं, ये सब भी हैंड हेल्ड computer के ही उदाहरण हैं। सबसे पहला जो इसका एक सिंपल उदाहरण अगर हम लोग समझें तो एप्पल कंपनी का जो आईपैड होता है वो टैबलेट है, ठीक है, वो इसका अच्छा उदाहरण है टैबलेट computer का।
अब बात करते हैं टैबलेट computer के बाद क्या, पॉम टॉप। पाम टॉप में देखिए यहाँ भी टॉप वर्ड यूज हुआ। पाम मतलब क्या होता है, हथेली, और टॉप मतलब ऊपर, अर्थात पॉम टॉप मतलब क्या होगा, पाम मतलब हथेली के ऊपर में जिस फ़ोन को हम लोग रख सकते हैं, जिस computer को रख सकते हैं हथेली के ऊपर, जिस computer को हम लोग रखते हैं या रख कर यूज़ कर सकते हैं, उसको कहा जाता है पॉम टॉप। ये बहुत छोटा आकार होता है, इसका साइज़ क्या हो गया इस computer का। अभी जो एग्जांपल इसमें दे रहा हूँ ये है एचपी का टू टू हंड्रेड एल एक्स, ये पॉम टॉप का जो एग्जांपल है, ठीक है, टू हंड्रेड एल एस। इसमें क्या होता है, यह बहुत छोटा computer होता है जिसे हाथ में रखकर हम लोग क्या कर सकते हैं, कार्य कर सकते हैं। सिंपल शब्दों में देखें तो देखिए ये लैपटॉप की भांति ही दिख रहा है, इसके कारण इसको हम लोग मिनी लैपटॉप भी कहा जा सकता है, ठीक है। इसमें कीबोर्ड की जगह यहाँ कीबोर्ड प्रयुक्त होता है, उसके अलावा हम लोग इनपुट के लिए हम लोग आवाज़ के माध्यम से भी क्या कर सकते हैं, इनपुट प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी को हम लोग पर्सनल digital असिस्टेंट, जिसको पीडीए बोला जाता है, पीडीए अर्थात पर्सनल digital असिस्टेंट के रूप में भी इसका कार्य किया जा सकता है। एक छोटा computer है जो नेटवर्क से जुड़कर अनेक कार्य कर सकता है, ठीक है। जैसे आज के डेट में हम लोग एआई का देखते हैं, जो पाम टॉप computer होता है इसको हम लोग एज अ फ़ोन भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें सिम अगर लगा लगाया जाता है, उसकी फैसिलिटी दी जाती है तो ठीक है। अब फ़ोन से दूसरा जो वर्जन आता है वो क्या आता है आपका स्मार्टफोन। इसके बाद जो यूज़ होता है वो कौन सा है, स्मार्टफोन। इससे सब परिचित हैं, ठीक है। स्मार्टफोन को भी एज अ computer हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि computer के बहुत इसमें भी प्रोसेसर यूज़ होता है। हम बहुत सारे अलग-अलग कम स्मार्टफोन के प्रोसेसर होते हैं, इसमें बहुत सारी गणनाएँ कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग होता है, एक साथ हम लोग एट अ टाइम बहुत सारे कार्य कर सकते हैं। तो स्मार्टफोन को भी हम लोग स्मार्टफोन computer कह सकते हैं, ठीक है। एक्चुअल में जो स्मार्टफोन है ये क्या है, एक मोबाइल फ़ोन है, जिसमें computer के जो सभी विशेष विशेष जो विशेषताएँ होती हैं वो मौजूद रहती हैं। इसमें जो data है उसके इनपुट के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, टच स्क्रीन का प्रयोग किया जाता है। साथ ही ये जो स्मार्टफोन है वो टैबलेट का छोटा प्रकार है बोल सकते हैं। टैबलेट और पीडीए ये सब क्या है, एक computer है जिसका प्रयोग वैकल्पिक फ़ोन की तरह किया जा सकता है, ठीक है। बेसिकली टैबलेट और जो पाम टॉप होते हैं या पाम टॉप जिसको हम लोग पीडीए बोलते हैं, पर्सनल digital असिस्टेंट, ये दोनों क्या है, एक computer है, लेकिन इनको हम लोग वैकल्पिक फ़ोन की तरह यूज़ कर सकते हैं। उसी प्रकार जो स्मार्टफोन है वो स्पेशली एक फ़ोन है, लेकिन हम लोग computer के प्रोसेसर लगाकर इसको प्रोसेसिंग के कुछ कार्य जैसे इंटरनेट का प्रयोग करना, मेल भेजना, मूवी देखना, गेमिंग गेम खेलना, ये सब जो है स्मार्टफोन में हम लोग कर सकते हैं ये सब टास्क है। तो इसके कारण जो स्मार्टफोन है उसको हम लोग computer के computer के प्रकार में हम लोग इसको देख सकते हैं। बेसिकली ये स्मार्टफोन भी किसके अंतर्गत आएगा, माइक्रो computer के अंतर्गत आएगा।
स्मार्टफोन का यूज़ हम लोग याद रखिएगा एक हाथ में का लेकर कर सकते हैं, एक हाथ में इसका यूज़ होता है, जबकि टैबलेट या फिर जो पीडीए होता है पर्सनल digital असिस्टेंट, इन दोनों का यूज़ दोनों हाथों से हम लोग को चलाना पड़ता है। टैबलेट चूँकि आकार में बहुत बड़ा होता है तो एक हाथ से उसको ऑपरेट नहीं किया जा सकता है। स्मार्टफोन को सिंगल हैंड से आप हाथ से पकड़कर थंब के माध्यम से उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो तीनों हैं, स्मार्टफोन है आपका, टैबलेट है और पीडीए अर्थात जो आपका पाम टॉप जिसको हम लोग पीडीए बोलते हैं, पर्सनल digital असिस्टेंट, ये तीनों क्या है, हैंड हेल्ड डिवाइस हैं, अर्थात हाथ में रखकर जो प्रयोग किया जा सकता है वैसा डिवाइस है ये हैंड हेल्ड, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब इसके बाद बात करते हैं जो लास्ट प्रकार है सुपर computer. इससे पहले हम लोगों ने क्या देखा, मेन फ्रेम computer देखा, मिनी computer देखा और माइक्रो computer देखा। इन तीनों के बारे में हम लोगों ने देख लिया। माइक्रो computer में हम लोगों ने क्या क्या देखा, तो इसमें देखे हम लोग पीसी, उसके अलावा लैपटॉप, उसके अलावा क्या वर्क स्टेशन, उसके अलावा टैबलेट, टैबलेट, पाम टॉप, ठीक है, पाम टॉप के अलावा आपका स्मार्टफोन, ये सब क्या है, स्मार्टफोन, ये सब आपके माइक्रो computer के प्रकार के अंतर्गत आते हैं। अब जो लास्ट है इसमें क्या है, सुपर computer. आकार और कार्य के आधार पर जो अगला प्रकार है वो क्या है, सुपर computer. नाम से ही है, ठीक है। तो ये आकार में सबसे बड़े रहते हैं, ठीक है। जितने भी हम लोग आकार और कार्य के आधार पर computer देखें उसमें सबसे एडवांस, सबसे महंगे जो computer होते हैं वो होते हैं सुपर computer. ये आकार में बहुत बड़े होते हैं, तीव्र गति के होते हैं, ठीक है। और इसका उपयोग स्पेसिफिक पर्पस के लिए किया जाता है। सुपर computer ऐसा नहीं कि सुपर computer बनाया है उसको आप घर में ले जाकर प्रयोग करें। स्पेशली जो सुपर computer होता है उसको एक स्पेसिफिक काम के लिए डिज़ाइन किया जाता है। जैसे अगर हम लोग बात करें मौसम पूर्वानुमान है, इसके लिए अगर एक computer डिज़ाइन होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ अपनी पूरी ज़िंदगी में जब तक वो सुपर computer जीवित है या जब तक वह कार्य करने में सक्षम है, वह सिर्फ और सिर्फ मौसम का पूर्वानुमान ही करेगा, ठीक है। इसमें दूसरे कार्य आप नहीं कर सकते। इसका अपना खुद का अलग एक प्रोसेसर होता है, ठीक है। तो इसमें मौसम का पूर्वानुमान हुआ, अर्थव्यवस्था की गणना हुई, आणविक जिसको हम लोग एटॉमिक बोलते हैं और अंतरिक्ष रक्षा, जो स्पेसिफिक कार्य होते हैं, स्पेसिफिक क्षेत्र होते हैं, स्पेसिफिक सेक्टर, उसके लिए डिज़ाइन किया जाता है सुपर computer. याद रखिएगा मेन फ्रेम computer में भी सेम है। मेन फ्रेम computer के जो प्रोसेसर होते हैं, हम लोग उसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, हम लोग जैसे नॉर्मल computer यूज़ करते हैं, इसमें क्या है, विंडोज़ टेन है, विंडोज़ एट है, ये जितने भी विंडोज़ सेवन है, एट है, टेन है, अभी इलेवन आ गया विंडोज़ इलेवन, तो ये सब जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है या एप्पल का ओ एस है, मैक ओ एस, ये सब इसमें यूज़ नहीं होते मेन फ्रेम computer और सुपर computer में। तो याद रखिएगा इन लोगों का स्पेसिफिक एक अलग से ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और उस ऑपरेटिंग सिस्टम में जी यू आई अर्थात ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस नहीं होता। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। ऐसे कौन-कौन से सिस्टम है जिसमें जी यू आई नहीं पाया जाता अर्थात ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, तो उसमें कौन-कौन से दो प्रकार हैं, दो computer हैं, एक तो है आपका मेन फ्रेम computer और दूसरा सुपर computer. इस, इन दोनों में क्या है, जी यू आई नहीं रहता है। जो सुपर computer है इसकी गति की अगर बात करें तो इसकी गति की गणना फ्लॉप्स में की जाती है। मैं पहले भी बताया था आपको फ्लॉप्स, और दूसरा होता है बिप्स, ठीक है। बिप्स का फुल फॉर्म क्या होता है, billion instruction per second, billion instruction per second, bips का फुल फॉर्म हो गया। और फ्लॉप्स का फुल फॉर्म क्या होता है, floating point operations per second, ठीक है। फ्लॉप्स का फुल फॉर्म भी पूछ दिया जाता है कभी-कभी एब्रीवेशन, तो इसके बाद वाले लेक्चर में मैं एब्रीवेशन के लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें जितने भी इंपॉर्टेंट एब्रीवेशन है उसका हम लोग एक साथ ही अध्ययन कर लेंगे, ठीक है। तो फ्लॉप्स का क्या होता है, floating point operation per second. अब बात करें सुपर computer, दुनिया का सबसे पहला जो सुपर computer था उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था क्रे के वन, ठीक है। कहीं कहीं इसको क्रे, क्रेवन भी लिखा जाता है, ठीक है। तो इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो इसका आविष्कार किया गया था सेमोर क्रे के द्वारा किया गया था, ठीक है। सेमोर क्रे ये क्या है, एक वैज्ञानिक है, इनके द्वारा किया गया था क्रे computer का आविष्कार, ठीक है। तो याद रखिएगा क्रे computer के आविष्कारकर्ता कौन है, सेमोर क्रे, और उन्हीं के नाम पर उस computer का नाम रख दिया गया क्रे के वन। अगर बात करें भारत में, तो भारत में भी हम लोग सुपर computer का कुछ इतिहास रहा है उसको हम लोग समझते हैं। तो भारत का जो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो सुपर computer है उसके नाम हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहला जो सुपर computer है भारत का सुपर computer जिसको हम लोग बोलते हैं वो है पहला सुपर computer बना था जो 1991 में, ठीक है। 1991 में बना था भारत का पहला सुपर computer, जिसका निर्माण किया गया था किसके द्वारा, सीडैक पुणे, ठीक है। सीडैक पुणे, यहाँ तक क्लियर है। और सीडैक का फुल फॉर्म क्या होता है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, ठीक है। सीडैक पुणे के द्वारा इसका आविष्कार किया गया था। और सीडैक पुणे में भी कोई स्पेसिफिक अगर नाम आपको दे दिया जाता है तो डॉक्टर विजय भास्कर, ये वहाँ के साइंटिस्ट थे, उनके द्वारा ही क्या किया गया था, परम 8000 का आविष्कार किया गया था। उसके बाद परम सीरीज में ही परम के और सीरीज आते हैं, परम पदम आता है, ये 2003 में इसका आविष्कार किया गया था। ये भी किया गया था सीडैक जो पुणे की कंपनी है, इसके द्वारा परम पदम का आविष्कार किया गया था। इसके अलावा परम सीरीज में देखिए परम 8000, परम पदम और एक आता है परम युवा टू। परम युवा टू सबसे एडवांस नया था, वो किया गया था 2003 में। तो कभी-कभी आपको पूछ दिया जाता है कि परम सीरीज़ का निम्नलिखित में से कौन सा computer नहीं है, तो याद रखिएगा परम सीरीज़ में सिर्फ अभी तीन computer हैं हमारे पास। कौन-कौन से, परम 8000, परम पद्म और परम युवा। इसके अलावा परम शंख, परम ये, परम वो कुछ भी देता है तो वो परम समूह का सुपर computer नहीं है। याद रखिएगा तीन ही सुपर computer हैं परम में, परम 8000, परम पद्म, परम युवा 2। ये बना था परम 8000 1991 में, परम पद्म बना था 2003 में और परम युवा 2 बना था 2013 में। इन तीनों का निर्माण किसके द्वारा किया गया था, सीडैक पुणे के द्वारा किया गया था। जो पहला वाला था उसमें स्पेसिफिक किसी नाम अगर पूछा जाए तो वो है डॉक्टर विजय भास्कर, ये चीज़ याद रखिएगा।
अब उसके बाद 2007 में क्या हुआ, 2007 में बनाया गया एका सुपर computer. एका, एका सुपर computer का जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया था? टाटा समूह। इसको हम लोग जानते हैं C R L. C R L का फुल फॉर्म होता है computation research lab, computation research lab, Pune में है ये सी आर एल, ठीक है। और ये टाटा ग्रुप की ही एक सब्सिडरी कंपनी है या ब्रांच है। एका के बारे में याद रखिएगा एक चीज़, ये भारत का सबसे तेज़ सुपर computer है। अगर कभी आपको एग्जाम में पूछ दिया कि भारत का सबसे तेज़ सुपर computer कौन सा है, तो भारत का सबसे तेज़ सुपर computer कौन सा है? एका सुपर computer है। इसका आविष्कार कब किया गया था? 2007 में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो सी आर एल पुणे के द्वारा किया गया था। एका के बारे में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसको आप लिख लीजिए, मैं यहाँ मेंशन नहीं किया हूँ लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। विश्व का चौथा सबसे तेज सुपर computer कौन सा है? अगर पूछा विश्व का फोर्थ नंबर का सबसे तेज सुपर computer तो कौन सा है? एका, जिसकी स्पीड लगभग कितनी है? 118.9 ट्रिलियन पर सेकेंड। देखिए मिलियन आता है, बिलियन आता है, फिर ट्रिलियन आता है, ठीक है। तो इसकी स्पीड कैसी है? 118.9 ट्रिलियन पर सेकेंड इसकी स्पीड है। ये विश्व का चौथा सबसे तेज सुपर computer है एका। तो ये एक डिग्निटी है। इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? सी आर एल पुणे के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? 2007 में। सी आर एल पुणे कौन से ग्रुप के अंतर्गत आता है? तो ये टाटा ग्रुप के अंतर्गत आता है। यहाँ तक क्लियर है। बाकी एक बार मिटा देता हूँ ये सब जितने भी हैं। अब उसके बाद अगला जो है दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे, दिसंबर 1991 में क्या बना? अनुपम सीरीज के computer बने। तो देखिए अनुपम में अनुपम सिक्स हंड्रेड स्लैश फोर है सुपर computer, अनुपम अल्फा है, ठीक है। दो प्रकार के अनुपम के सीरीज हैं। तो अनुपम का जो जितना भी computer है वो आ, किसके द्वारा बनाया गया? तो बी ए आर सी, जिसको हम लोग बार्क बोलते हैं, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ठीक है। बार्क मुंबई में है, स्थित है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। बार्क इसको शॉर्ट में हम आप लिख सकते हैं। तो अनुपम सीरीज के जितने computer हैं उसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? बार्क के द्वारा किया गया था, ठीक है। उसके अलावा पेस का आता है, पेस सीरीज के जितने भी computer हैं उसको बनाया गया था किसके द्वारा? डी आर डी ओ के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। D R D O pace series के जितने computer हैं उसको किसके द्वारा? डी आर डी ओ हैदराबाद, ठीक है, इसके द्वारा बनाया गया था। उसके अलावा परम युवा हम लोग देख चुके हैं, सीडैक परम सीरीज के जितने computer हैं। 2015 में क्या हुआ, एक one eight four one one zero zero ISRO के द्वारा बनाया गया था। इसरो के द्वारा कौन सा? One eight four one one zero zero. इसके अलावा इसरो के द्वारा ही एक और बनाया गया था सागा, S A G A, SAGA टू टू ज़ीरो ये बनाया गया था इसरो के द्वारा। ये भी क्या है, सुपर computer है। तो याद रखिएगा इसरो के द्वारा कौन कौन से दो सुपर computer बनाए गए हैं, तो इसरो के द्वारा बनाया गया था one eight four one dash one zero zero और सागा टू टू ज़ीरो, ये इसरो बेंगलुरु के द्वारा बनाया गया था। इसके अलावा फ्लो साल्वर, फ्लो साल्वर नामक एक आ, सुपर computer है, 1980 में इसका निर्माण किया गया था। नाल जिसको हम लोग बोलते हैं नेशनल एरोनॉटिकल लैब, ये भी कहाँ स्थित है, ये बेंगलोर में स्थित है, नेशनल एरोनॉटिकल लैब। इसके द्वारा बनाया गया था क्या, फ्लो साल्वर। इसके अलावा लास्ट में हम लोग कुछ और सुपर computer देखते हैं, जैसे I I T M. I I T M जो पुणे है वहाँ से दो सुपर computer और बनाए गए हैं। एक का नाम है आदित्य। अगर पूछा जाए आदित्य सुपर computer का आविष्कार किसके द्वारा किया गया, तो आई I T M Pune के द्वारा उसका आविष्कार किया गया था आदित्य। और दूसरा आई I T M Pune के द्वारा ही एक और बनाया गया था क्या, प्रत्युष। दो सुपर computer हैं आदित्य और प्रत्युष। इसका निर्माण किया गया था या इसका विकास किया गया था आई I T M Pune के द्वारा। एक और सुपर computer है, इसको बनाया गया था नोएडा की एक कंपनी है N C W R W L, N C W R W L. इसके द्वारा मिहिर, कौन सा lab super computer, Mihir super computer का आविष्कार किया गया था। तो हम लोगों ने क्या क्या देखा, भारत का अगर बात करें सबसे तेज सुपर computer तो कौन सा है, एका। एका सुपर computer जिसकी स्पीड एक सौ अट्ठारह दशमलव नौ ट्रिलियन पर सेकेंड है। और एका ही क्या है, विश्व का चौथा सबसे तेज सुपर computer है। याद रखिएगा, अगर मैं बात करूं विश्व का पहला तेज सबसे सुपर computer अर्थात विश्व का सबसे तेज सुपर computer कौन सा है, तो विश्व का सबसे तेज सुपर computer है उसका नाम है ब्लू जीन। ये आईबीएम के द्वारा बनाया गया है, जिसकी स्पीड लगभग चार सौ अठहत्तर दशमलव दो ट्रिलियन पर सेकेंड है। एका की कितनी है, एक सौ अठारह दशमलव नौ ट्रिलियन पर सेकेंड है। और इसकी स्पीड क्या है, ब्लू जीन की, ब्लू जीन, ठीक है, ब्लू जीन की स्पीड कितनी है, चार सौ अठहत्तर दशमलव दो ट्रिलियन पर सेकेंड। ये विश्व का सबसे तेज सुपर computer है। अगर बात करूं विश्व का सबसे पहला सुपर computer तो वो क्या है, क्रे के वन। इसको बनाया गया था क्या, सी आर एल अर्थात क्रे रिसर्च कंपनी जो सी आर सी है उसके द्वारा बनाया गया था। कब बनाया गया था, तो 1979 में बनाया गया था, 1979 में। परम सीरीज के computer कौन कौन से हैं, तो परम सीरीज के computer कौन से हैं, परम 8000, परम पद्म और परम युवा, तीन ही computer हैं। इसको बनाया गया था किसके द्वारा, सीडैक पुणे के द्वारा। इसरो बेंगलुरु के द्वारा दो computer बनाए गए हैं, एक कौन सा है आपका one eight four one dash one zero zero और दूसरा है सागा टू टू ज़ीरो। ये इसरो बेंगलुरु के द्वारा बनाया गया था। आई I T M Pune के द्वारा दो computer का विकास किया गया है सुपर computer का। पहला है क्या, आदित्य और दूसरा प्रत्युष। ये दोनों क्या है, आई I T M Pune के द्वारा विकास किया गया है। इसके अलावा नोएडा की एक कंपनी है N C W R W L, N C W R W L, इसके द्वारा एक सुपर computer मिहिर का आविष्कार किया गया है। यहाँ तक क्लियर है।
लास्ट है आपका क्या, जो फ्लो सॉल्वर। फ्लो सॉल्वर किसके द्वारा बनाया गया है? तो ये बनाया गया था 1980 में नेशनल एरोनॉटिकल लैब बैंगलोर के द्वारा इसका निर्माण किया गया था या इसका आविष्कार किया गया था। यहाँ तक आपका क्या हो गया, आकार और कार्य के आधार पर सुपर computer का वर्गीकरण, जिसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा, micro computer, mini computer, main frame computer और सुपर computer. अब अगला जो आधार आता है वो है उद्देश्य के आधार पर computer का वर्गीकरण, classification on the computer on the basis of its application. इसका जो उद्देश्य होता है, इसके अनुप्रयोग होते हैं उसके आधार पर। तो इसको बेसिकली दो भागों में बांट सकते हैं। पहला होता है जनरल पर्पस computer, अर्थात सामान्य प्रयोग के जो computer होते हैं, और दूसरा होता है स्पेशल पर्पस computer, अर्थात विशेष कार्य के लिए जो computer बनाया जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं जनरल पर्पस computer क्या होता है। ऐसे computer जिसका उपयोग सामान्य उद्देश्य जैसे दस्तावेज तैयार करना, अर्थात जो भी डॉक्यूमेंट फाइल है उसको तैयार करना, डेटाबेस बनाना आदि जो कार्य हैं, ये सब क्या है, सामान्य कार्य हैं, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसके कारण इसको क्या कहा जाता है, जनरल पर्पस, सामान्य प्रयोग के लिए जो computer यूज होते हैं उसको जनरल पर्पस computer कहते हैं। जैसे कि आपका जो नॉर्मल डेस्कटॉप है, जिसको हम लोग पीसी बोलते हैं, या लैपटॉप है, पाम टॉप है, ये स्पेशल किसी कार्य के लिए नहीं बने, ये जनरल कार्य के लिए बने हैं। जनरल कोई भी काम हो तो इससे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब computer किसके अंतर्गत आएंगे, जनरल पर्पस computer के अंतर्गत आएंगे। अगर मैं बात करूं स्पेशल पर्पस computer की, तो स्पेशल पर्पस computer ऐसे computer होते हैं जिसका उपयोग विशिष्ट कार्य के लिए किया जाता है। विशिष्ट कार्य जैसे मौसम विज्ञान है, मौसम का पूर्वानुमान है, अंतरिक्ष विज्ञान में जो सैटेलाइट हम लोग भेजते हैं, जो ग्रह उपग्रह भेजते हैं, उनको हम लोग ट्रैक करने के लिए, उसके अलावा उपग्रह का संचालन करने के लिए आदि के लिए जिस computer का डिज़ाइन किया जाता है वो सब computer क्या कहलाते हैं, स्पेशल पर्पस computer कहलाते हैं। यहाँ तक क्लियर है, स्पेशल पर्पस computer और जनरल पर्पस computer क्या होते हैं। अब इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं हम लोग, जो हम लोगों ने अभी तक सीखा है, तो इसको नोट करके आप लास्ट में लिख सकते हैं जो इस चैप्टर का है। मैं पहले भी आपको बताया, अगर आपने वीडियो इसका पहले वाला नहीं देखा भाग एक, तो यहाँ आई बटन में फिर से मैं दे दे रहा हूँ, आप यहाँ से जाकर पहले भाग एक देख लीजिएगा, फिर भाग दो में आपको ये चीज़ें आप उसके बाद समझिएगा तो आपको समझने में आसानी होगी। आपको सिंपली अगर पूछ दिया जाता है computer का जनक किसको कहा जाता है, computer का जनक किसको कहा जाएगा, सबको पता है चार्ल्स बैबेज को क्या कहा जाता है, computer का जनक अर्थात फादर ऑफ computer कहा जाता है। अब दूसरा क्वेश्चन बनता है कि आधुनिक computer का जनक किसको कहा जाता है। ये तो प्राचीन computer के जनक थे या पूरे computer के जनक माने जाते हैं, लेकिन आधुनिक computer का जनक एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। किसको, किनको कहा जाता है आधुनिक computer या मॉडर्न computer का जो फादर है वो किसको कहा जाता है, एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है फादर ऑफ मॉडर्न computer, ठीक है। और सबसे दुनिया का जो सबसे पहला जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था एडा। याद रखिएगा, लेडी एडा अगस्टा, इनकी जो प्रोग्रामर थे उनका नाम था लेडी एडा अगस्ता, उन्हीं के नाम पर उन program का नाम रख दिया गया, ठीक है। दुनिया का पहला या प्रथम इलेक्ट्रॉनिक computer कौन सा है? ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, कई बार पूछा जा चुका है, तो इसको याद रखिएगा, इनियाक, ठीक है। इनियाक क्या है? दुनिया का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक computer है, ठीक है। अगर मैं बात करूं भारत का पहला पीसी कौन सा है, अभी हम लोगों ने कुछ समय पहले देखा भारत का पहला जो पीसी है उसका नाम क्या था? सिद्धार्थ, ठीक है। तो सिद्धार्थ क्या है? भारत में निर्मित प्रथम पर्सनल computer है। विश्व का पहला computer जो बनाने वाला कंपनी है वो कौन सा है? तो याद रखिएगा, सिर्फ मिनी computer को अगर छोड़ दिया जाए, मिनी computer जो है, मिनी computer को आप छोड़ दें तो जितने भी पहले computer बने हैं, जैसे कि आपका क्या main frame computer, main frame computer में क्या था आपका सबसे पहला main frame computer UNIVAC one, इसको किसने बनाया था? आईबीएम ने बनाया था। मिनी को भी हम लोग छोड़ रहे हैं। उसके बाद क्या आते हैं माइक्रो computer, ठीक है। माइक्रो computer में भी सबसे पहला जो माइक्रो computer था उसका नाम क्या था? अल्ट ए I R eight eight zero zero, इसको भी किसने बनाया था? आईबीएम ने, ठीक है। तो जितने भी पहले computer बने हैं मिनी में, याद रखिएगा मिनी का सबसे पहला computer था उसका नाम था पीडीपी एट, इसको बनाया था किसके द्वारा बनाया गया था? डीईसी के द्वारा किया गया था, डीईसी। तो बाकी जितने हैं मेन फ्रेम computer है, माइक्रो computer है, चाहे सुपर computer है, जो सबसे पहले निर्मित है वो किसके द्वारा बनाया गया है? तो आईबीएम, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। यही आईबीएम पहले किस नाम से जाना जाता था? टैबुलेटिंग मशीन के नाम से पहले था, ठीक है। सेंसस टैबुलेटर जिसने बनाया था, बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? आईबीएम कर दिया गया था, ठीक है। जनरेशन में इसको मैं बता चुका हूँ, आप देख लीजिएगा। उसके बाद जो आईसी सर्किट होता है, हम लोग जानते हैं इंटीग्रेटेड चिप सर्किट जिसको हम लोग बोलते हैं आईसी चिप, उसमें जो यूज़ होता है वो क्या होता है? सिलिकॉन का मेटल और जर्मेनियम होता है। ये दोनों क्या है? अचालक, अर्थात जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? सेमी कंडक्टर। ये दोनों क्या है? सेमी कंडक्टर हैं। यहाँ तक क्लियर है? तो हम लोगों ने क्या सीखा अभी? जो computer का वर्गीकरण था उसको हम लोगों ने देखा hardware के आधार पर। इसको पहले लेक्चर में हम लोग ये सब देख चुके हैं, पहली पीढ़ी computer, दूसरी पीढ़ी computer, तीसरी पीढ़ी computer, चौथी पीढ़ी computer और पांचवी पीढ़ी computer. इसके अलावा कार्य पद्धति के आधार पर भी हम लोगों ने सीखा था कि analog computer क्या होता है, digital computer क्या होते हैं और hybrid computer क्या होता है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने जाना कि आ, आकार और कार्य के आधार पर computer में जो मेन फ्रेम computer वो क्या होते हैं, माइक्रो computer, मिनी computer और सुपर computer, ये सब क्या होते हैं, इस चीज़ को जाना। साथ ही हम लोगों ने क्या समझा, उद्देश्य के आधार पर जो computer थे जैसे कि जनरल पर्पस computer और स्पेशल पर्पस computer, इस प्रकार से हम लोग computer के वर्गीकरण को पूरी तरह से हम लोग समझ चुके हैं। आप अगर कहीं समझ नहीं आता है, कोई भी डाउट्स होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पढ़ाना अगर पढ़ाने में कुछ त्रुटि नज़र आती है तो आप हमें उसको अवगत कराइए ताकि अगले वीडियो में हम उसका सुधार कर सकें। यहाँ तक वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।